हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैनन की जो 1000 वाली सीरीज़ है उसमें कौन-कौन से कैमरा आते हैं, उनकी क्या स्पेसिफिकेशन है और कौन सा कैमरा आपके लिए लेना सही रहेगा। इस वीडियो में मैं 1000 सीरीज़ के अलावा कैनन 3000, कैनन 2000, कैनन 1500 इन कैमरा की भी बात करूंगा। तो गाइस, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कर लें और बेल आइकन को भी आप प्रेस कर देना। तो सबसे पहला कैमरा आ जाता है कैनन 1000 सीरीज़ का कैनन 1000D, यानी कि कैनन 1000D। तो ये कैमरा लॉन्च हुआ था 2008 में, तो काफ़ी पुराना हो चुका है, 14 साल ये पुराना है कैमरा। 10 मेगापिक्सल का आपको इसमें सेंसर मिलता है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस कैमरे के साथ ये है कि ये कैमरा ना तो वीडियो शूट करता है और इसकी लो लाइट परफॉर्मेंस काफ़ी कमज़ोर है। इसकी मैक्सिमम आईएसओ रेंज सिर्फ 100 से लेके 1600 तक जाती है। तो इसलिए अगर आप इसको रात के समय या कम रोशनी में इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपका कैमरा शेक की वजह से फ़ोटो ख़राब होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप मिनिमम जो शटर स्पीड आपको चाहिए होती है जिससे आपको शार्प फोटो मिल सके वो आप मेंटेन नहीं कर पाएंगे। कम से कम कोई भी आप कैमरा लें उसकी आईएसओ रेटिंग कम से कम आज की तारीख में 3200 या 6400 तो होनी चाहिए। अगर आपको 6400 मिल रही है आईएसओ रेटिंग तो काफ़ी अच्छे आप फ़ोटो ले पाएंगे लो लाइटिंग सिचुएशन में भी। लेकिन अगर उसके बावजूद भी अगर आपका बहुत ही टाइट बजट है, आपको एक dslr चाहिए जिससे कि आप फ़ोटो लेना स्टार्ट कर सको और आपके पास पैसे नहीं है, तो ये कैमरा आप बिल्कुल ले सकते हैं। 8000 के आसपास में ये आपको मिल जाएगा 18-55 वाले किट लेंस के साथ। हो सकता है थोड़ा महंगा मिले, लेकिन दस हज़ार रुपये से कम में 100% आपको ये कैमरा मिल जाएगा। अगर आपको ये कैमरा यूज़ करना ही है तो आप इसके साथ में 50mm वाला लेंस यूज़ करें, तो उससे लो लाइट में भी आप कुछ ठीक-ठाक फ़ोटो ले पाएंगे। अगला कैमरा आ जाता है कैनन 1100D। तो 1100D लॉन्च हुआ था 2011 में, तो उस हिसाब से 11 साल पुराना हो चुका है ये। इसमें आपको 12 मेगापिक्सल का सेंसर मिल जाता है और ये आपकी एच डी वीडियो शूट कर देता है, यानी कि 720p में आप इसमें वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। हालांकि ये कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि वीडियो रिकॉर्डिंग में ये आपको कंटिन्यूस autofocus नहीं देता। उसके अलावा वीडियो रिकॉर्डिंग में आप इसमें मैनुअल सेटिंग्स यूज़ नहीं कर सकते। इसका मतलब ये है कि जब आप इस कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, ना तो आप शटर स्पीड को चेंज कर सकते, ना आप एपर्चर को चेंज कर सकते। तो जो भी आप वीडियो इससे रिकॉर्ड करेंगे वो फुली ऑटो मोड में होगी, तो आप अपना फोकस पॉइंट भी मूव नहीं कर पाएंगे। इवन अगर आपको वीडियो की शटर स्पीड, एपर्चर कुछ भी चेंज करना है, कुछ नहीं कर पाएंगे। कैमरा सब कुछ खुद ब खुद डिसाइड करेगा। तो इसलिए वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए, हालांकि इस कैमरे में आपको मिल रही है वीडियो रिकॉर्डिंग, लेकिन ये इतना अच्छा कैमरा नहीं है।
लेकिन अगर हम फोटोग्राफी की बात करें तो फ़ोटो काफ़ी अच्छे ले लेता है ये, इवन लो लाइटिंग में भी ठीक ठाक ये फ़ोटो ले लेता है, क्योंकि इसकी आईएसओ रेटिंग 100 से लेके 6400 तक जाती है। अगर हम प्राइस की बात करें तो 10,000 से 12,000 में ये आपको मिल सकता है सेकेंड हैंड मार्केट में, और काफ़ी अच्छी चॉइस रहेगा अगर आपको एक ऐसा कैमरा चाहिए सिर्फ और सिर्फ फोटोग्राफी के लिए जो काफ़ी अच्छे फ़ोटो ले दे। एक बिगनर कैमरा, एक परफेक्ट बिगनर कैमरा ये आपके लिए रहेगा, क्योंकि इसमें लाइव व्यू भी है तो आप मैनुअल फोकस वाले लेंसेज भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो बिगनर है अगर आप और आपका बजट 10-12 हज़ार का है तो डेफिनेटली आप इस वाले कैमरे को कंसिडर कर सकते हैं। ये दोनों कैमरे के रिव्यूज़ आप मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं और इनके ट्यूटोरियल भी मेरे चैनल पे पड़े हुए हैं। तो अगर आपके पास इन दोनों में से कोई भी कैमरा है तो जाइए मेरे चैनल पे ट्यूटोरियल देखिए और इसका रिव्यू भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अगला कैमरा आ जाता है कैनन 1200D। बहुत ही अच्छा कैमरा है, 2014 में ये लॉन्च हुआ था, तो उस हिसाब से 8 साल पुराना ये कैमरा हो चुका है। लेकिन 8 साल पुराना होने के बावजूद भी आज की तारीख में भी बहुत ही बेहतरीन ये फ़ोटो लेता है। आपको इसमें मिल जाता है 18 मेगापिक्सल का सेंसर और इसका autofocus भी बहुत अच्छा है और सबसे अच्छी बात ये आपका फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर देता है 30 फ्रेम पर सेकंड तक। तो अगर आपको वीडियो भी अच्छी चाहिए और फोटोग्राफी भी अच्छी चाहिए तो दोनों काम ये कैमरा काफ़ी अच्छे तरीके से कर देगा। लेकिन अगर आपको वाईफाई चाहिए वो आपको इस कैमरे में नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा कैनन 1300D। तो कैनन 1300D लॉन्च हुआ था 2016 में। तो 1200D के मुकाबले कैनन 1300D में आपको क्या एक्स्ट्रा मिलता है? तो एक्स्ट्रा आपको ये मिलता है कि इसकी लो लाइट परफॉर्मेंस थोड़ी सी बेहतर है और इसमें आपको वाईफाई भी मिल जाता है। तो आप अपने स्मार्टफोन के साथ 1300D को कनेक्ट करके अपने स्मार्टफोन से इसको ऑपरेट कर सकते हैं। आप डायरेक्टली इमेज ट्रांसफ़र कर सकते हैं कैमरे से अपने फ़ोन में। इवन अगर आपको फोकसिंग करनी है, फ़ोटो शूट करनी है, अपने मोबाइल से पेयर करके आप डायरेक्टली फ़ोटो शूट कर सकते हैं। आईएसओ रेंज की अगर बात करें, दोनों कैमरा में आपको 100 से लेके 12800 तक की आईएसओ रेटिंग मिल जाती है और लो लाइट में दोनों कैमरा काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। दोनों बहुत ही बेहतरीन कैमरा है। अगर प्राइस की बात कर ली जाए तो 1200D आपको तेरह चौदह हज़ार में मिल जाएगा, मैक्सिमम पंद्रह हज़ार में। और अगर हम 1300D की बात करें तो वो थोड़ा सा महंगा, मे बी सत्रह हज़ार या अट्ठारह हज़ार में आपको ईजिली मिल जाएगा। दोनों में से आप कोई भी कैमरा ले सकते हैं, दोनों से आपके सारे रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएंगे, वीडियो का भी और फोटोग्राफी का भी। अब बात कर लेते हैं अगले कैमरा की। तो अगला कैमरा है कैनन 1500D। तो 1500D को 2000D के नाम से भी जाना जाता है। तो बेसिकली 1500D और 2000D एग्जैक्टली सेम कैमरा है।
अगर हम डिफरेंस की बात करें तो क्या एक्स्ट्रा मिल रहा है आपको 1300D के मुकाबले इस कैमरा में? तो बेसिकली आपको बड़ा सेंसर मिल रहा है। इसमें आपको 24 मेगापिक्सल का सेंसर मिल जाता है और आप इसमें फुल एचडी में 30 फ्रेम पर सेकंड तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अभी तक मैंने आपको जितने भी कैमरा बताए, किसी भी कैमरा में आपको माइक इनपुट नहीं मिलता। तो इस कैमरे में भी आप अलग से माइक नहीं कनेक्ट कर सकते और सारे कैमरा में आपको फिक्स स्क्रीन मिलती है और कोई टच स्क्रीन नहीं है इस सीरीज़ के किसी भी कैमरा में। तो इसलिए वीडियो मेकिंग के लिए ये इतनी अच्छी चॉइस नहीं रहती क्योंकि आप अपने आप को नहीं देख पाएंगे। अगर आपको एक फ्लिप आउट स्क्रीन मिल जाए तो आप अपने आप को फ्रेम में देख सकते हैं। तो ये जितने भी सारे कैमरा है, ये एकदम बेसिक entry level camera है जिसका मेन पर्पज़ है फोटोग्राफी करना और थोड़ी बहुत वीडियो बनाना। लेकिन वीडियो के लिए इतने भी अच्छे ये नहीं है कैमरा, क्योंकि इनमें से किसी भी कैमरा में आपको डुअल पिक्सल autofocus नहीं मिलता। जितने भी ये कैमरा हो गए इसमें आपको फोकस हंटिंग की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी। अगर आप जानना चाहते हैं फोकस हंटिंग की प्रॉब्लम को कैसे दूर करना है तो आई बटन में जाके आप देख सकते हैं इस वीडियो को, कैनन के कैमरा से कैसे फोकस हंटिंग को दूर करें। फिर आप इन कैमरा से भी बहुत ही बेहतरीन वीडियो बना सकते हैं। तो 24 मेगापिक्सल का आपको सेंसर मिलता है और इस कैमरा में आपको वाईफाई भी मिल जाता है। उसके अलावा आपको एनएफसी भी इसमें मिल जाता है। तो बहुत ही ईजी रहता है आपके लिए अपने मोबाइल फ़ोन को इस कैमरे से पेयर करना और फिर आप ईजिली अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू कैमरे को ऑपरेट कर सकते हैं। फिर अगला कैमरा आ जाता है आपका कैनन 3000D या फिर कैनन 4000D। ये दोनों एग्जैक्टली सेम कैमरा है। तो ये कैमरा लॉन्च हुआ था 2018 में। जो आपका कैनन 1500D है वो भी आपका 2018 में लॉन्च हुआ था। तो दोनों कैमरा चार साल पुराने हैं। तो आपका जो ये कैमरा है 3000D या 4000D, इसमें आपको 18 मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है। लेकिन ये कैमरा मैं कहूँगा कि कैनन का सबसे बकवास कैमरा है, क्योंकि इस कैमरे में आपको प्लास्टिक का माउंट मिलता है सामने, और प्लास्टिक का माउंट बहुत कमज़ोर होता है। अगर आप बार बार लेंस वगैरह चेंज करते हैं तो आपका ये माउंट टूट सकता है, और एक बार आपका माउंट टूट गया या घिस गया तो आपका कैमरा पूरी तरीके से ख़राब और बहुत आपका खर्चा होने वाला है उसको रिपेयर कराने में। जितने भी मैंने आज तक कैमरे देखे हैं, चाहे वो पुराने हों कैमरा, 20-20 साल पुराने जो फिल्म कैमरा है या nikon का कोई भी कैमरा उठा लो या सोनी का, इवन छोटे-छोटे से जो कैमरे आते हैं उसमें भी आपको जो माउंट मिलता है वो आपका मेटल का माउंट मिलता है। और मेटल तो यार डेफिनेटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। अगर आपका कैमरा इधर उधर टकरा भी गया तो आपका लेंस ही टूटेगा, आपके कैमरे का माउंट नहीं ख़राब होगा। लेकिन इस कैमरे में आपको प्लास्टिक का माउंट मिलता है। हालांकि ये कैमरा 2018 में लॉन्च हुआ, लेकिन कुछ भी आपको इसमें नया नहीं मिलता। इनफैक्ट ये जो कैमरा है ये आपका कैनन 1300D से भी बेकार है। 1300D में आपको ज़्यादा फीचर मिलती है इस कैमरे के मुकाबले। कैनन ने सिर्फ एक नया नाम दिया और पुरानी टेक्नोलॉजी को लॉन्च कर दिया और लोगों को लगा ओ my God नया कैमरा आया, हम तो इसको ख़रीद लेते हैं। तो अगर आप इनमें से कोई भी कैमरा ख़रीदना चाहते हो तो आप 3000D या 4000D बिल्कुल भी मत लेना, ठीक है। प्राइस की बात कर लें तो वही बीस हज़ार के आसपास आपको मिल जाएगा सेकेंड हैंड में। और हाँ, 1500D का मैं प्राइस बताना आपको भूल गया, 1500D भी आपको बीस हज़ार रुपये के आसपास में मिल जाएगा सेकेंड हैंड मार्केट में अठारह पचपन किट लेंस के साथ। अब अगर आप मेरा फेवरेट कैमरा जानना चाहते हैं इस पूरी सीरीज़ में से कि कौन सा कैमरा आपको लेना चाहिए, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आपको कोई कैमरा लेना है तो आप लें कैनन 1200D। अगर आपको चीप बजट में एक ऐसा कैमरा चाहिए जिसमें आपकी वीडियो भी बन जाए और फोटोग्राफी भी ज़बरदस्त हो जाए, ठीक है। अगर आपका थोड़ा सा ज़्यादा बजट है और आपको एक ऐसा कैमरा चाहिए जिसमें आपको वाईफाई भी मिल जाए, तो तब आप ले सकते हैं कैनन 1300D। तो इन सारे कैमरों में मैं आपको सिर्फ ये दो कैमरे लेने रिकमेंड करूंगा। सेकेंड हैंड मार्केट में आपको बहुत ही चीपली मिल जाएंगे, पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार में ईजिली ये दोनों में से कोई सा भी एक कैमरा आपको मिल जाएगा, डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन. अगर बहुत ज़्यादा यूज़ किया हुआ है, ज़्यादा उसका शटर काउंट है, तो आप और भी कम अपने प्राइस करवा सकते हैं, हो सकता है पंद्रह से भी कम में आपको मिल जाए। अब इन जनरल ये जो पूरी सीरीज़ है 1000 वाली सीरीज़, इसमें कुछ चीज़ें कॉमन है। एक तो ये कि इसमें आपको फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं मिलेगी, इसमें आप अलग से माइक नहीं लगा पाएंगे और इसमें आपको टच स्क्रीन भी नहीं मिलेगी, ठीक है। इसीलिए ये बेसिक एकदम एंट्री लेवल कैमरा होते हैं, जो एकदम बिगनर बंदा है जिसको एक कैमरा चाहिए, जिसको फोटोग्राफी की कोई नॉलेज नहीं है और उसको एक कैमरा लेना है, तो उन लोगों के लिए ये कैमरे बनाए गए हैं। उसके बाद आती है अगली वाली सीरीज़ जो 200 वाली सीरीज़ होगी, जिसमें आपका एक डिजिट कम होता है, जैसे कि कैनन 500D, 550D, 600D, 200D, 250D। तो इसके ऊपर मैं एक और अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं उस सीरीज़ के कैमरे के बारे में डिस्कशन करूंगा। तो उस सीरीज़ में जो आपके कैमरे आते हैं उसमें आपको फ्लिप आउट स्क्रीन भी मिल जाती है और आप अलग से माइक लगाने के लिए पोर्ट भी मिलता है। ऑलराइट गाइस, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो यार इसको शेयर जरूर करना फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे या अपने स्टेटस पे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और उस वजह से हमारा चैनल और ज़्यादा ग्रो कर सके और फिर मैं आपके लिए और भी अच्छा अच्छा कंटेंट ऐसे ही लेके आता रहूँ। और गाइस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना।